तो आज बात होगी अर्विंद केजरिवाल के बारे में दोस्तों जियां आज के सब्जेक्ट है अर्विंद केजरिवाल का पिल जी तो पहले प्रोग्राम की एक शरत छुपा कुछ नहीं सकते हैं बिलकुल बिलकुल और जो छुपाएंगे वो सब पता चल दाएगा ये वहल आज के शुगी हीट लाइन यही है अर्विंद केजरिवाल जी तो आप तो कौन से फेस से जुड़े आप अर्विंद केजरिवाल से जुड़े थे आप जिस फेस में उन्होंने कस्मे खानी शुरू नहीं की थी बच्चों की निकाई थी तब जुड़ा हुआ था पहले ए परिवर्तन में दिली उनिवर्स्टी में जब आप्लिकेशन डाली गई थी तब यूनिवर्स्टी में वो जो पूरा आंदोलन था कि स्टुड़ेंट्स को आपने आंसर शीट मिलनी चाहिए उस आंदोलन कर रहे थे तो आंदोलनों का वो दौर था जैसे करा लट्या कांड के अंदोलन था उस वक्त हम लोग एक्टिवेते फिर कामनवेल्थ इंडिया गेंज्स कर्रप्शन जब शुरूब आनन दोलन था तो वो कामनवेल्थ गेंज़ घम्स घोटाले के ओपर पहले एक आंदोलन शुरू हुआ है उसके बाद इंडिया गेंश कर्प्शन शुरू तो एक परिवार के लिए अच्छे नहीं है, तो एक परिवार के लिए अच्छे होंगे, विल्कुल देखिए, अगर आई एरेस में रहते तो एक चोटा सरकारी घर होता, उसकी तंखा होती है, आशीष महेल खड़ागर के बच्चों को दिया हुआ है, तो एक परिवार के तोर पर देफिनिटली उनके बच्चे सोसते होंगे एक अच्छे पिता मिले एक अच्छी मुझे मुझे और मुझे आरविन के पर्सनालिटी की कोई ऐसी बात बताईए जो आपको लगाए इस लिहाद से आदमी ठीक है कम से का तो वही तो मैं बता रहा है डिली में सरकार है उसमें हमेशा यह भरोसा था क्योंकि कि किसी वेक्ति के लिए तो अंदलों रहा था एक मुद्दे पर हो रहा था वेकलपिक राजनितिक व्यवस्था के लिए हो रहा था और उसमें ऐसा लगता था कि इसकी सफलता सुनिश्ची तह चाहे कितने भी सब्सक्राइब कर देखा था कि जब कहते थे कि चंदा पारदर्शी होना चाहिए चंदा हटा लिया गया था वेबसाइट से विदेशी आत रहें बंद कर दी गई थी कोन कहा कहा पे जा रहा है उस प्रकार का बदला और उसके बाद पंजाब के चुनाओं के समय तो सारे देश नहीं देख लिए पहले से है तो वो लोग पैसा लें देन और उसी वक्त मैंने इसलिए हवाला और विदेश यात रहे दो मुद्दे मैंने उ कि बिश्वर की क्रिपास से जल्दी हो गया यह जरूर है कि मैं लगता था कि यह संगर्श लंबा चलेगा ज़िए यह यह इनवाल्ड थे या उनकी आसपास की लोग करते नहीं कोई बीचीज अर्विंद के आसपास कोई नहीं कर सकता बिना उनके और किसी भी नेता के अफित आप बस्ताइब